असलाम अलेकुम मेरा नाम है शरजील और यह है MI Note 10 की वीडियो चैनल पर फर्स टाम आया हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर देगा और साथ साथ नोटिफिकेशन बेल पे क्लिक कर देगा दोस्तो कल थी पांच निवेंबर और कल शौमी चाइना की तरफ से एक एविंट को होस्ट किया गिया है जिसके अन्होंने शौमी CC9 Pro को लांच किया और गलोबली तोर पे इस मुबाल फून को MI Note 10 के नाम से लांच किया जाएगा और इस मुबाल फून के अंदर जो सबसे बड़ी अपग्रेट मुझे रहे साब से है वो है 108 मेगा पिक्सल का पेंटा कैमरा सेटप इस मुबाल फून के अंदर सिफ कैमरा अच्छा नहीं है बलकि यहां पर आपको कैमरे के अंदर फीचर्स भी काफी अच्छे दिखने को मिलते है पीचर्स के बारे में बात करेंगे लेकिन उससे पहले मैं आपको बता दूँ के इस मुबाल फून के अंदर आपको 108 मेगा पिक्सल का में सेंसर देखने को मिलेगा इसके लावा यहां पर आपको 12 मेगा पिक्सल का टेली फोटो एइट देखने को मिलेगा 20 Megapixel का Ultra White Lens देखने को मिलेगा 5 Megapixel का Depth Sensor रखा गिया है और 2 Megapixel का Macro Lens देखने को मिलेगा इस Mobile Phone का Camera Size है वो काफ़ी दादा इंप्रूफ किया गिया है पिछले मॉडल के मुखाबले में और कहा यह जा रहा है कि इसका जो Camera का Sensor Size है वो Huawei Mate 30 Pro के बराबर रखा गिया है यहाँ पर आप में से वो लोग जो के थोड़ा बहुत Camera के बारे में जानते होंगे वो मेरी बास से Agree करेंगे कि Camera के अंदर Megapixel कान मेटर नहीं करते हैं जितना Sensor Size मेटर करते हैं इसके लाव इस Mobile Phone के अंदर आपको 50X का Hybrid Zoom देखने को मिलेगा और 5X का Optical Zoom देखने को मिलेगा यहाँ Camera के अंदर आपको Image Stabilization का भी Option देखने को मिल जाएगा इसके लाव यहाँ पर जो पिक्चर की Quality है वो बहुत जादा Exciting है क्योंकि यहाँ पर आपको जो Resolution मिलेगी Image की वो मिलेगी 9,000 x 10,000 पिक्सल्स की तो यानि के यह बिलकुल High Level के फोटो होगी और कि कहा जा रहा है कि जो Image का Size होने वाल है वो Maximum 70 MP तक Shoot कर सकता है यहाँ पर आपको इस Mobile Phone के अंदर OIS की Support भी देखने को मिल जाएगी दोस्तों Camera के यह सारे Features मिला कर इस Mobile Phone के Camera का जो DxO Mark Score बन रहा है वो 121 बन रहा है और आपने Recently Mate 30 Pro का देखा था उसके अंदर भी आपको Same Score देखने को मिलता है यानि कि Xiaomi Mi Note 10 के अंदर आपको Picture Quality Mate 30 Pro जैसी देखने को मिलेगी और Launch Event के अंदर भी काफी जादा Xiaomi ने Mate 30 Pro से इस डिवाइस को काफी जादा comparison किया था यहां पर इस Mobile Phone के डिस्प्ले की बात करूं तो यहां पर आपको 6.47 इंचिस का काफी बड़ा डिस्प्ले देखने को मिलेगा और यहां पर Curve OLED डिस्प्ले का इस्तमाल किया गया है और Leaks के मताबिक यह डिस्प्ले सैमसंग ने manufacture कर रहा है तो यानि कि जो आपने डिस्प्ले S10 के इंदर देखा था और Huawei P30 के ने देखा था वो OLED डिस्प्ले सेम तू सेम आपको यहां पर MI Note 10 के इंदर देखने को मिलेगा यहां पर आपको 1080p की डिजिशन देखने को मिल जाएगी और यहां पर इस मुबाइल फून की पर्फॉर्मेंस की बात करूं और यह चिपसेट की खास बात यह है कि यहां पर आपको फोर के रिकॉर्डिंग की ऑप्शन मिल जाएगी 30 फ्रेंस पर सेकंड की इसके लावा यहां पर स्लो मो की ऑप्शन भी मिल जाएगी आपको 960 fps बैल यहां पर इस मुबाइल फून के रैम और रॉम के वेरिंट की ब की सपोर्ट भी देखने को मिल जाएगी और शौमीन अपने लाउंच इवेंट के अंदा इसकी चार्जिंग टैस के किलिप शेयर के रही थी जिसके मताबरिक 65 मिनिट के इन्दा इन्होंने 0-100 लग इस मुबाइल फून को चार्ज करके दिखाया जो कि काफी अच्छी बात बात है तो 6 GB और 128 GB वाले वेरियंट को चाइना के अंदर 2800 चाइनीस युवान के लाउंच किया गया है जो के पाकिस्तानी अलमुस 65,000 रुपे के असपास बनते हैं इसके लावा जो 8 GB और 128 GB वाला वेरियंट है उसको 31 युवान के लाउंच किया गया जो कि अल्मूस 70,000 और जो 8GB और 256GB वाला स्मार्टफून है वो लॉंच किया गया है 3500 चाइनी सिवान के अंदर जो कि कर देगा वीडियो पसंदा यह तो वीडियो के लाज में लाइक कर देगा मिलते हैं आप से नेक्स्ट वीडियो अपना ख्याल लगेगा दिस इस शर्जीर साइनिंग ओफ अल्ला हाफिस